प्रश्नावली सात दशमलव दो के पार्ट वन वीडियो में हमने प्रश्न संख्या एक के प्रश्नों को हल किया था। आज प्रश्नावली सात दशमलव दो के पार्ट टू वीडियो में हम प्रश्न संख्या दो के प्रश्नों को हल करने जा रहे हैं। तो हमारा पहला प्रश्न है एक्स स्क्वायर माइनस नाइन। इसे हम लिख सकते हैं x square minus three square. अब दिए गए सर्वसमिका में हम देखते हैं कि ये जो व्यंजक आया किसके अनुसार है या किसके जैसा है। तो हम देख रहे हैं ये तीसरे नंबर के जैसा है, यहाँ a square minus b square है, तो ठीक ही उसी तरह से यहाँ x square minus three square है, यहाँ ए है तो ए की जगह एक्स है और यहाँ बी है तो बी की जगह थ्री है। तो इसका बायां पक्ष में हम देखते हैं a plus b into a minus b, तो आ, उसी के बायां पक्ष की तरह हम यहां भी लिखेंगे तो x plus three यानी a की जगह x था, b की जगह थ्री था, तो x plus three into x minus three. तो दिए गए जो दिया गया जो व्यंजक था उसका ये गुणनखंड आ गया। प्रश्न संख्या दो, ये है four x square minus twenty five y square. इसे हम पुनः लिख सकते हैं टू एक्स का whole square minus five y का होल स्क्वायर। तो ये पुनः सर्वसमिका तीन के अनुसार है, तो हम पुनः उसे हम लिखेंगे उसी तरह से two x plus five y into two x minus five y. अब प्रश्न संख्या तीन देखते हैं, three a square b cube minus twenty seven a to the power four b. यहाँ हम इस सर, इस व्यंजक को देखते हैं, ये किसी भी सर्वसमिका के जैसा नहीं है। तो यहाँ हम क्या करेंगे, पहले कुछ कॉमन हमें नजर आ रहा है कि इनमें से कुछ कॉमन है, इसे हम कॉमन निकाल लेते हैं। तो यहाँ हमारा कॉमन हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर बी, तो अभी इधर हमारा बच गया बी स्क्वायर और इधर नौ, चूंकि तीन नमा सत्ताईस होता है, और ये ए स्क्वायर, चूंकि बी तो हमने यहां कॉमन ले लिया है। अब इसे हम ऐसा लिख सकते हैं थ्री ए स्क्वायर बी और ये b square minus three a का होल स्क्वायर।
तो अब हमारा ये हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर बी और ये वाला जो हमारा व्यंजक भी है ये हमारा तीसरे सर्वसमी का जैसा है, तो ये हो जाएगा b plus three a into b minus three a. प्रश्न संख्या चार, a y square minus a x square. यहां पुनः हम देख रहे हैं ए कॉमन है तो ए इधर आ गया कॉमन में, तो ये y square minus x square, अर्थात ये हो गया a into y plus x into y minus x. प्रश्न संख्या पांच, twenty five a x, a x square minus twenty five a. तो यहां भी अब कुछ कॉमन हमें नजर आ रहा है, आ, ये कॉमन है ट्वेंटी फाइव ए, तो यहां पर हमारा बच जा रहा है एक्स स्क्वायर माइनस वन। तो इसे पुनः हम ऐसा लिख सकते हैं twenty five a into x square minus one square, one को हम वन स्क्वायर भी लिख सकते हैं। ये ट्वेंटी फाइव ए इंटू, अब हम देख रहे हैं x square minus one square, ये सर्वसमिका तीन के अनुसार ही है, तो ये हो जाएगा x plus one into x minus one. ये दिए गए व्यंजक का हमारा गुणनखंड आ गया। अब प्रश्न संख्या छह देखते हैं। ये है x square by a square minus r square by twenty five. तो इसे हम लिख सकते हैं x square x by a का होल स्क्वायर और यहां आर बाई फाइव का होल स्क्वायर। तो ये फिर सर्वसमिका तीन के अनुसार है, तो ये हमारा हो जाएगा x by a plus r by five और into x by a minus r by five. अब सातवां नंबर प्रश्न देख रहे हैं, ये है x to the power four minus one. तो इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं x to the power four minus one to the power four. पुनः इसे इस तरह से लिखेंगे एक्स स्क्वायर का whole square minus one square का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा हमारा x square plus one square यानी वन और x square minus one square. X square plus one into ये x square minus one square पुनः हमारा सर्वसमिका तीन के अनुसार हो रहा है तो ये होगा x plus one into x minus one. प्रश्न संख्या eight, a to the power four minus a minus b to the power four. इसे हम इस तरह से लिख सकते हैं, ए स्क्वायर का whole square minus a minus b whole square का स्क्वायर। तो ये पुनः हमारा सर्वसमिका तीन की तरह है, तो इसे हम इस तरह से लिखेंगे, a square plus a minus b whole square और into a square a square minus a minus b whole square. तो ये तो वही रह जाएगा, a square plus a minus b square, और ये होगा हमारा a plus a minus b और a minus a plus b. चूंकि ये ब्रैकेट से पहले माइनस था, जब हम यहाँ माइनस दे रहे हैं तो ये अंदर का चिन्ह बदल जाएगा। यहाँ हम प्लस दिए थे इसलिए चिन्ह नहीं बदला। तो ये हो गया a square plus a minus b whole square, और यहाँ a plus a two a हो गया, टू ए माइनस बी, और यहाँ a और माइनस ए कैंसिल हो गया, बच गया b। अब क्वेश्चन नंबर नाइन्थ, ये x square by twenty five minus six twenty five, तो इसे हम लिख सकते हैं इस तरह से, x बाई फाइव का होल स्क्वायर और ये माइनस ट्वेंटी फाइव का होल स्क्वायर। तो ये हो जाएगा हमारा x by five plus twenty five और into x by five minus twenty five.